नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं एवं मनोकामनाएं पूरी हों। दोस्तों आज मैं सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा, जिसमें सर्वप्रथम यहाँ पर आपके फिंगर के एनालिसिस के बाद इस पूरे पाम का एनालाइज कर आप सभी के सामने व्यक्त करूंगा। और यहाँ पर आपका जो डोमिनेटिंग हैंड है वो यहाँ पर लेफ्ट हैंड है, इसलिए इसके प्रेडिक्शन पूरे के पूरे फॉलो होंगे ओवरऑल लाइफ में या पास्ट इवेंट्स को लेकर के भी। और जो राइट हैंड है उसमें सिर्फ जजमेंट लिया जाएगा आपकी लक लाइन के अकॉर्डिंगली। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फिंगर की जो लेंथ है आपके पाम के कंपैरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी और हड़बड़ी किस्म के नेचर को दर्शाता है। इसके अंतर्गत इंस्टेंट डिसीजन लेना, अपने थॉट्स के ऊपर बहुत जल्दी काम करने लगना, जिस बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हुए हैं कुछ समय के अंतराल में वो काम करके दिखाना, ये सब बेसिक नेचर में रहता है। आपकी फिंगर में एक कॉमन पॉइंट ये देखने को मिलेगा कि फिंगर जो है मोटाई में थोड़ी ज़्यादा है, तो इस कंडीशन में इंस्टेंट डिसीजन और आनन फानन में निर्णय लेने की सक्षमता ज़्यादा देखने को मिलती है। आनन फानन का हस्तरेखा में मतलब ये होता है कि जिस बात से अफेक्टेड हुए इंस्टेंट डिसीजन ले रहे बिना दूरदर्शिता रखे हुए, तो इस कंडीशन में खुद के द्वारा लिए गए निर्णय में बाद में आगे चल करके पछतावा हो जाता है। तो जब भी ऐसे किन्हीं का फिंगर थोड़ा मोटाई में ज़्यादा देखने को मिलता है तो थोड़ा पेशेंस रखने की सलाह निश्चित रूप से दी जाती है, ताकि कोई भी अगर आप निर्णय लेने या प्लानिंग कर रहे हैं, अगर दूरदर्शिता रख करके शांति से सोच विचार के लेंगे तो बहुत अत्यधिक आपको जो है उससे लाभ देखने को मिलेगा और संतुष्टि भी जीवन में इस केस में आएगी। यहाँ देख सकते हैं कि आपका शनि फिंगर थोड़ा सा टिल्टेड है। जब भी कोई फिंगर थोड़ा टिल्टेड होता है तो उसके प्रभाव बढ़ जाते हैं। तो शनि यहाँ पर जो है न्यायप्रिय किस्म का ग्रह है, ये कर्म फलदाता है। तो इस कंडीशन में मेहनती बहुत ज़्यादा होते हैं, अन्याय अपने या किसी और के साथ बिल्कुल सहन नहीं कर पाते हैं। और इस कंडीशन में चाहे किसी भी प्रकार का वर्क आपको दिया जाए, कभी भी आपके मुंह से ना नहीं निकल सकता है। बहुत कम ही मना किसी काम के लिए करेंगे, अदरवाइज एकदम जो है इतना वर्कलोड देखने को मिलता है जीवन में कि बाहर का काम घर में लेकर के आते हैं। इसके अलावा यहाँ देखें तो लिटिल फिंगर की जो लेंथ है थोड़ी सी शॉर्ट है, तो इस कंडीशन में थोड़ा कम्युनिकेशन अफेक्ट होता है, जैसे स्ट्रेंजर या अपोजिट जेंडर से बातचीत करते समय थोड़ी हिचकिचाहट, घबराहट सी देखने को मिलती है, मन के अंदर बात को थोड़ा दबाने वाले देखने को मिलते हैं। इस केस में अगर एक समय पर एक से ज़्यादा काम अपने हाथ में लेते हो तो हर काम में देरी, अड़चन, बाधा, रुकावट जैसी चीज़ें भी उत्पन्न होती हैं। आपके हथेली में फर्स्ट फिंगर की लेंथ स्ट्रॉन्ग है, जो आपको रिस्पॉन्सिबिलिटी टेकर बनाएगा, इसलिए बहुत कम उम्र से जिम्मेदारियां सर के ऊपर आ जाती हैं और कभी किसी प्रकार की जिम्मेदारी लेने से मना भी नहीं करते हैं। ये बहुत अच्छे नॉलेजेबल पर्सनैलिटी को दर्शाता है, इसीलिए हाई पोस्ट अथॉरिटी या टॉप लेवल मैनेजमेंट में पहुंचने के पूर्णतः योग बनते हैं, जिसमें हाथ के नीचे काम करने वाले लोगों की संख्या ज़्यादा रहती है। इसके अलावा फिंगर के ऊपर आपकी सीधी खड़ी रेखाओं की श्रृंखला अच्छी है, जिसके कारण यह मित्रतापूर्वक स्वभाव को दर्शाता है, यानी हर परिस्थिति माहौल में अपने आप को ढालना, हर प्रकार के लोगों के साथ संबंध अच्छे रखना। और यहाँ की आड़ी रेखा रिश्तों में थोड़ा सा अनबन मतभेद देती है, लेकिन सीधी खड़ी रेखा अच्छी है, उनकी संख्या ज़्यादा है, तो इसलिए आप अपने रिश्ते अंततः अच्छे से निभा पाने में सक्षम रहेंगे। फिंगर के जो नोट्स हैं वो डेवलप्ड यहाँ पर क्लियर कट नहीं है, तो इस कंडीशन में डिसीजन लेने में बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है। किसी ना किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने में। और फेलेंजेस यहाँ आपका डेवलप ठीक है, इंटरनल मास की स्थिति ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता इसमें ठीक देखने को मिलता है। और थंब का साइज आपको जो है सशक्त और मजबूत है। आप बहुत जिद्दी किस्म के इंसान भी हैं, अपने जिद पर अड़िग रहते हैं और अंततः अपने मन की बात या अपने जिद को पूरा करा ही लेते हैं। सेकंड जो फेलेंज है उसकी लेंथ अच्छी जा रही है, तो इसके कारण ये जो है लॉजिकल पर्सनैलिटी को दर्शाता है। तो अगर तथ्यों के साथ काम करेंगे तो और ज़्यादा आपके जीवन में आपके द्वारा लिए गए निर्णय से आपको लाभ मिलेगा। और यहाँ पर आपका यव का चिन्ह है लेकिन ओपन है, आपका फोकस में बहुत कमी है। इस कंडीशन में लंबे समय तक तो कोई काम कर नहीं पाते हैं, रुक रुक करके थोड़ा काम करने के योग बनते हैं वो है, जिसके अंतर्गत धार्मिकता भी लंबे समय तक नहीं रहती, रुक रुक करके थोड़ा धर्म कर्म पूजा पाठ जैसी चीज़ों में ध्यान लगता है। वहीं सच सुनना, सच का साथ देना बहुत ज़्यादा पसंद करेंगे आप। पाम का जो आपका साइज़ है वो लंबाई में अच्छा जा रहा है, जिसके कारण यह lots of dream desire ambitions को रिप्रेजेंट करता है। जीवन के प्रति बड़ी सोच अप्रोच यहाँ पर देखने को मिलती है। वहीं बात करें जुपिटर के रिगार्डिंग, तो आपको जो जुपिटर माउंट है वो वीक है, इसीलिए पारिवारिक तालमेल में आपको तकलीफ परेशानी का सामना करना पड़ता है। जब भी गुरु पर्वत किसी का वीक हो तो आप जैसे जातकों को उतना ज़्यादा तवज्जो, उतना ज़्यादा एक प्रकार से सुख नहीं मिल पाता जितना फैमिली से एक्सपेक्टेशंस रखते हैं। इसीलिए आप जैसे जातक हमेशा अपने फैमिली को देते हुए पाए जाते हैं, ना कि कुछ वहाँ से मिलता है। इसीलिए ये थोड़ा अनसेटिस्फाइड यहाँ पर आपके फैमिली लाइफ को भी रिप्रेजेंट करता है। इस कंडीशन में गुरु की आराधना करना, जिसके अंतर्गत शिव जी की आराधना कर सकते हैं या अपने जो गुरु है उनसे आशीर्वाद कृपा ले सकते हैं, या माता पिता या उनके समान जितने लोग हैं उनकी सेवा भी कर सकते हैं। तो इसमें क्या रहता है कि जो जुपिटर है उसकी ब्लेसिंग जब आने लगती है तब जाकर के मैरिड लाइफ, फैमिली लाइफ में जो है स्टेबिलिटी होने लगता है और फिर हैप्पीनेस, पीसफुलनेस जैसी चीज़ें इंक्रीज होती है। अब जैसे यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको एक हल्का सा स्टार का साइन देखने को मिल जाएगा। तो इस कंडीशन में क्या रहता है कि जब इस प्रकार का कोई भी फॉर्मेशन हो किसी भी माउंट के ऊपर, तो ये बहुत शुभ माना जाता है, क्योंकि स्टार गुरु के ऊपर है। इसका मतलब सीधा सीधा असर है कि मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, ये चारों चीज़ें जीवन में होती ही होती है। लेकिन अब गुरु पर्वत ही दबा हुआ है, गुरु खुद ही स्ट्रेंथ में नहीं है, तो वो कैसे अपना शुभ परिणाम दे सकते हैं। लेकिन डरने वाली कोई बात नहीं, इसका जो रेमेडी है व्हाट्सएप पर शेयर किया जाएगा, उससे आपको निश्चित रूप से शुभ परिणाम मिलेगा। दूसरी जो इसमें शुभ बात आई वो है आपका प्रोग्रेस लाइन। इस प्रकार की जो प्रोग्रेस लाइन होती है ये बहुत एम्बिशियस नेचर देता है, इसलिए कभी भी अपने थिंकिंग से आप जैसे जाते कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। इसीलिए ये निरंतर तरक्की को, निरंतर लर्निंग हैबिट को, निरंतर प्रयत्नशील रहने के योगों को दर्शाता है। अब ये निकला कब है, आपकी उम्र के अकॉर्डिंगली यहाँ पर जजमेंट लेंगे तो ये निकल के आएगा तकरीबन 21 और 22, और उसके पहले तक 2 से 3 आइलैंड के फॉर्मेशन बन ही चुके हैं, जो एक प्रकार से कष्टदायक आपके बचपन को दर्शा रहा है। इस कंडीशन में स्वास्थ्य संबंधी तकलीफ, मानसिक तनाव, घरेलू तकलीफ परेशानी का सामना करना पड़ता है। और इसीलिए आपको जो इंडिपेंडेंस या ग्रोथ लाइफ में देखने को मिला वो 26 और 27 की उम्र के बाद से देखने को मिला।
गुरु पर एक और फॉर्मेशन है, वो है आड़ी रेखाओं का। ऐसी आड़ी रेखा धार्मिक बनाती है, तमाम तरह के धर्म ग्रंथ, ज्योतिष विद्या, रहस्यमय विद्याओं के प्रति रुचि को दर्शाता है और दयालु किस्म का प्रवृत्ति भी देता है, जिसके अंतर्गत दूसरों का दुख दर्द ना देख पाना, खुद से जितना हो सकता है दूसरों को सहयोग देना, ये बेसिक नेचर में रहता है। शनि पर जब भी इस प्रकार का कोई भी साइन देखने को मिला, जिसे फिश सिंबल और square साइन भी कहा जाता है, तो इस कंडीशन में ये दुर्घटनाओं से बचाता है। शनि अचानक से होने वाले आपदा का भी कारक है, तो इस कंडीशन में जीवन में कई मरतबा एक्सीडेंट से बचते हैं, धन की जीवन में कोई बहुत ज़्यादा कमी देखने को नहीं मिलती और ये भाग्यशाली होने का चिन्ह होता है। इसमें भाग्य निरंतर साथ देता है, चाहे कितना भी खराब से खराब परिस्थिति क्यों ना आ जाए, अंत में आपका काम जरूर बनेगा। और आपके अगर हथेली के अनुसार देखा जाए तो सबसे बड़ा जो दिक्कत है वो है गर्डल ऑफ वीनस का। ये जो शनि और सूर्य के बीच में जब इस प्रकार का कॉम्बिनेशन होता है तो इसे गर्डल ऑफ वीनस कहते हैं, जिसमें मूड स्विंग का बहुत इशू होता है, जिसमें बार बार भावनाओं में परिवर्तन होता है। तो खुद के द्वारा लिए गए निर्णय में ही बार बार चेंजेस करते हुए पाए जाते हैं। यानी सुबह जो चीज़ अच्छा लगेगा शाम को वो चीज़ खराब भी लगेगा, रहते रहते सीरियस हो जाएंगे या हंस देंगे या इमोशनल हो जाएंगे, नहीं तो प्रैक्टिकल हो जाएंगे। तो ये डिपेंड करता है कि कैसा समय परिस्थिति है, उसके अनुसार आपके विचारों में, भावनाओं में बड़ा जल्दी जो है परिवर्तन आता है। तो इस कंडीशन में क्या रहता है कि शनि पर यह आड़ी रेखाओं से चल रहा होता है, तो ये क्या करता है, संतुष्टि नहीं दे पाता किसी भी चीज़ में, और सूर्य रेखा को भी काटा है, तो इस कंडीशन में हमेशा जॉब के रिगार्डिंग, वर्क के रिगार्डिंग इनसिक्योरिटी की भावना रहती है और अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी भी देखने को मिलता है। इसीलिए हमेशा मान सम्मान पर प्रतिष्ठा खोने का डर देखने को मिलता है। तो इसलिए बिल्कुल चिंतित होने वाली यहाँ पर कोई बात नहीं है। ये जो फॉर्मेशन है ये लाइफ टाइम ही बना रहेगा, लेकिन हाँ, इसका उपाय करने से आपको निश्चित रूप से लाभ मिलेगा। तो आपके हथेली के अनुसार जो पूर्णतः उपाय रहेगा वो आपके व्हाट्सएप पर शेयर किया जाएगा। बस आपको इतना ही ध्यान देना है कि कोई भी काम जल्दबाजी हड़बड़ी में ना करें, थोड़ा सा पेशेंस अपने अंदर रखें, जितना हो सके ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग से बचे, क्योंकि इस प्रकार का साइन का सबसे नेगेटिव असर होता है मेंटेलिटी पे। ये नेगेटिव थॉट्स देता ही है। दस चीज़ें अच्छी हो जाएगी दिन भर में, लेकिन एक अगर ख़राब चीज़ हुई तो वही शाम को उसी विषय में आप बात करेंगे, उसी विषय में ज़्यादा सोचेंगे। तो ये शनि का दुष्परिणाम इसमें आ जाता है। अगर यहाँ पर बात करें अभी आपके लक लाइन के रिगार्डिंगली, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक तो शुक्र और चंद्र दोनों के कॉम्बिनेशन से जब भाग्य रेखा प्रारंभ होती है तो जीवन में अवसर बहुत अच्छे खासे आते हुए देखने को मिलते हैं और एक से ज़्यादा कलाएं हाथ में देखने को मिलती हैं। ये रेखा सीधे के सीधे जा रही है। अब इसमें सूर्य की तरफ रेखा जो कि जो सरकारी नौकरी या सरकार से मिलने वाले लाभ को भी दर्शाता है या जॉब सिक्योरिटी देता है, और दूसरी जो शाखा है वो सीधे सीधे यहाँ पर शनि तक पहुंची। आपकी भाग्य रेखा बहुत कमजोर चल रही थी पहले भी और थोड़ी अभी भी, इसीलिए कहीं ना कहीं बहुत अत्यंत लाभ नहीं मिल पाया, संतुष्टि नहीं मिल पाया जीवन में। लेकिन इसमें क्या हो रहा है कि अब जो है धीरे धीरे भाग्य रेखा मजबूत स्थिति में आ रही है। सूर्य रेखा बेशक टूटी भी और यहाँ पर आड़ी रेखाओं की श्रृंखला भी आई, लेकिन सूर्य की जो दो शाखा ये एकदम एक दूसरे को सपोर्ट कर रही है। तो जॉब के रिगार्डिंग आपको कभी भी डरने की जरूरत इतनी है ही नहीं। मान सम्मान, इज्जत, ये सारी चीज़ें बरकरार रहेगी, उसमें कोई कमी नहीं है। और भाग्य रेखा भी मजबूत स्थिति में जा रहा है। तो अभी जैसे आपका उम्र होने को आएगा 43, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो भाग्य रेखा है वो धीरे धीरे और मजबूत स्थिति में जा रहा है और ये सीधे के सीधे शनि और गुरु की तरफ झुक रहा है। तो गुरु जन्म स्थान से दूर भी भाग्योदय देता है, तो डेफिनेटली आपका बर्थ प्लेस से दूर जाने के चांसेस हैं। दूसरी बात यह है कि यहाँ पर लाइफ लाइन पर भी आप देखेंगे कि एक शाखा पूर्णतः चंद्र पर आ रही है और दूसरी भी चंद्र पर ही जा रही है, तो जन्म स्थान से दूर पूर्णतः रसने बसने के योग बनते हैं। तो ये सारे कॉम्बिनेशन तकरीबन उम्र 45 और 46 के एज तक आते आते आपको देखने को मिलेगा। बीच की इस रेखा को विद्या रेखा कहते हैं, जिसके अंतर्गत ज्ञान अच्छा देखने को मिलता है, दूसरों को गाइड, एडवाइस, सजेशंस अच्छे दे पाने में सक्षम रहते हैं। मरकरी एक से अत्यधिक रेखाओं के साथ है तो बोलचाल की कला ही अच्छी देता है और इस कंडीशन में कोई भी चीज़ जल्दी सीख समझ पाने में भी सक्षम रहते हैं। हृदय रेखा से बहुत सारी रेखाएं नीचे इस तरफ जब आती है तो यह सेवा भाव किस्म का नेचर देता है, तो आगे से लेकर के दूसरों की मदद करते हैं। वहीं जो इस तरफ नीचे की तरफ रेखा जा रही है, ये इस बात का प्रमाण है कि आपने कई मर्तबा गलत लोगों पर भरोसा किया है, जल्दी भरोसा किया, जिससे आपको धोखा मिल गया है, या बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन दूसरों से किया है, सामने वाला एक्सपेक्टेशन पे खड़ा नहीं उतरा तो इमोशनली हर्ट हुए, इसीलिए ये रेखा आ गई। पैसा संबंधी व्यवहार ज़्यादा किसी से मत रखिएगा, क्योंकि आप अपना ही पैसा दे करके वापस मांगने में शर्मा जाते हैं या नहीं मांग पाते हैं। वहीं जो आपकी हृदय रेखा वो एकदम सीधे जा रही है, जिसके कारण ये वर्कोहोलिक नेचर को दर्शाता है। कुछ ना कुछ काम करते रहना, सीखते रहना, अपने आप को बिजी रखे रहना, ये आपके बेसिक नेचर में। जिस दिन काम नहीं करेंगे उस दिन कहीं ना कहीं मूड ऑफ हो जाएगा और फिर लाइफ में ज़्यादा मज़ा भी नहीं आएगा। इसीलिए आप जैसे ज़्यादा प्योर वर्कोहोलिक नेचर के होते हैं तो ये प्रैक्टिकल लॉजिकल पर्सनैलिटी देता है, लेकिन ये जो गर्डल ऑफ वीनस का साइन है ये इमोशनल नेचर देता है। तो बस लाइफ में चाहे कितने भी प्रैक्टिकल लॉजिकल क्यों ना हो जाए, आपका हमेशा फाइनल डिसीजन इमोशनल ही आएगा। माइंड लाइन पूरा प्रेशराइज दिख रहा है 26 के एज तक, फिर उसके बाद माइंड लाइन में बायफोर्क का साइन हुआ, यानी माइंड लाइन आगे की तरफ बढ़ा। अब इसमें क्या हो गया कि माइंड लाइन आपके चंद्र से कनेक्टेड हो गया। अब चंद्र है काल्पनिकता और एक प्रकार से इमेजिनेशन, तो इसमें day dreamer type of nature देखने को मिलता है। खुद के कल्पनाओं में रहना आप जैसे जातकों को पसंद आता है और ये क्या करता है कि हर बात के जड़ तक लेकर के जाता है, इसलिए कहीं ना कहीं ओवर थिंकिंग ने अब बहुत ज़्यादा डीप थिंकर बना देता है। अब अगर किसी भी प्रकार के विचार पे आप बहुत ज़्यादा सोच विचार रहे हैं, किसी प्रकार की भावनाओं को भी लेकर के, तो निश्चित रूप से नकारात्मक जो है सोच हो जाएगी या नेगेटिव थिंकिंग के अकॉर्डिंगली थोड़ा टेंशन प्रेशर बढ़ेगा, इसीलिए तनाव की स्थिति उत्पन्न होती है। तो कोशिश यही करें, शनि पर भी यही सजेशन दिया कि ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग से बचिए। इस प्रकार की माइंड लाइन अधिकतर मामलों में आर्टिस्ट लोगों के हाथ में होती है, जो अपने क्रिएटिविटी, आर्ट या इमेजिनेशन से दुनिया के सामने कुछ रखते हैं, या बहुत बड़े-बड़े लेखक के हाथ में ऐसी जो है मस्तिष्क रेखा पाई जाती है। ये ये मस्तिष्क रेखा थोड़ा नर्वस भी करती है, लेकिन जीवन के बहुत गहरे से गहरे पहलू खोल देती है अगर सही ढंग से सोचा विचारा जाए तो, आप जैसे जातकों के द्वारा। मेरा यही सजेशन रहेगा कि आप ओवर थिंकिंग से बचिएगा। दूसरा ये है कि बाय फोर के है और ऊपर से सूर्य रेखा निकली है, तो ये definitely high post authority top level management पे लेकर के जाएगा। मैनेजर या बहुत बड़ा पद आपको निश्चित रूप से देने वाला रहेगा। अभी कोई भी ऐसा योग दिख नहीं रहा है, सब दिख रहा है 45 और 46 के एज में, तो उस एज में आपको निश्चित रूप से फायदा मिलेगा। और जब भी मस्तिष्क रेखा इससे नीचे जाती है तो इससे जातक बहुत बड़े लेवल पे काम करते हुए पाए जाते हैं, जिनके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा होता है। छोटी से छोटी बारीक से बारीक बात तो कभी जिनको परख रखना पड़ता है वो लोग टॉप लेवल पे होते हैं। तो ये अच्छे ग्रोथ को करियर वाइज यहाँ पर दर्शा रहा है। लाइफ लाइन की स्ट्रेंथ पे आएंगे तो देखिए लाइफ लाइन भी थोड़ा फेल करके ही चला, जो स्वास्थ्य संबंधी ठीक नहीं होता, लेकिन आपके हथेली में सहयोगी रेखा जैसे देवदूत रेखा और अदृश्य शक्ति भी कहा जाता है, जिसके अंतर्गत स्पाउस का या बाहरी दुनिया लोगों का सहयोग मिलता है, जिससे स्ट्रेस वरीज कम होता है और जो ड्रीम डिजायर एम्बिशन से वो सब कंप्लीट होते हैं। तो यहाँ पर प्रोग्रेस लाइन आपकी निकलती कब दिख रही है, 33 में, 35 में। सपोर्टिव लाइन उसी समय जनरेटेड हुई। आपके जीवन में निश्चित रूप से किसी ना किसी का सहयोग बना ही रहा जब जब आप कभी भी कष्ट परेशानी मुसीबत में रहे। इस, इस, इस कंडीशन में स्ट्रेंजर का भी सपोर्ट मिलता है। और जीवन रेखा बाहर की तरफ ही झुक रही है तो जन्म स्थान से दूर ही रसने बसने के पूर्णतः ही हो गए। फॉरेन से सेटलमेंट के कोई प्योर चांसेस नहीं है आपके पाम में, लेकिन हाँ फॉरेन ट्रेवलिंग के चांसेस बहुत अच्छे हैं। अंदरूनी मंगल की स्थिति पर आएंगे तो एक्सीडेंट भी आपका हुआ था। उम्र दिख रहा है यहाँ पर तकरीबन 23 से 25 के मिड में। मंगल की रेखा ऐसे मानसिक और शारीरिक पीड़ा देती है। अंदरूनी मंगल की स्थिति सामान्य है, बाहरी मंगल विकसित ठीक है, तो मानसिक रूप से बलवान है। थोड़ा शारीरिक गठन पे ध्यान देना है, जैसे एक्सरसाइज, योगा, प्राणायाम जैसी चीजें, तब फिजिकल फिटनेस बढ़ेगा। शुक्र की स्थिति बढ़िया जा रही है, जो लग्जरियस लाइफ का मेन कारक है, तो एक से ज्यादा गाड़ी, घर बार का सुख, अच्छा रहन सहन, खान पान, अच्छी दिनचर्या, ऐशो आराम भरी जिंदगी का भी ये कारक है। सीधी खड़ी रेखा जीवन में बहुत अच्छे अवसर लाती है अपने जीवन शैली को सुधारने के लिए। शुक्र की पर अगर ये til है तो मैरिड लाइफ में बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइस करना पड़ता है, हमेशा झुकना पड़ता है बीवी बच्चों के सामने। इसके अलावा केतु की स्थिति आपकी हथेली में सामान्य है, धार्मिक यात्रा करने से लाभ मिलेगा। चंद्र की स्थिति पर आड़ी रेखा ही यात्रा का शौकीन बनाती है, तो देश विदेश एवं भ्रमण करने की जो शौक है वो देखने को ज़्यादा मिलता है। मनी है लेकिन रुकने वाला नहीं है, क्योंकि मनी triangle प्योर बन नहीं पा रहा है, तो पैसा तो जीवन में आएगा ही, रुकना थोड़ा सा कम दिख रहा है। लेकिन हाँ, आप छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट जरूर करते रहिए, उससे आपको पैसे का प्रॉपर जो है यूटिलाइजेशन होते हुए देखने को मिलेगा।
यहाँ पर देख सकते हैं आपके राइट हैंड में भी लाइफ लाइन पे ही सबसे मेजर गौर करिए, ये सीधे के सीधे बाहर की तरफ चल गया। तो जब बाहर की तरफ जाता है तो चंद्र मन का भी कारक है। इट मीन्स कि आपकी अब जो लाइफ स्टाइल होगी 45 और 46 के, क्योंकि उस समय ही आपका सूर्य और जो भाग्य रेखा वो मजबूत स्थिति में है, दोनों हथेली में, तो ये दोनों जब मजबूत होते हैं तो भाग्य भी साथ देता है और कर्म भी साथ देता है, वो कॉम्बिनेशन बन जाता है। तो इसमें क्या रहता है कि जब बाहर की तरफ ऐसे लाइफ लाइन जाती है तो मन लायक फिर जीवन शैली होने लगता है। तो ये कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा दिखा। यहाँ पर भी मरकरी लाइन है लेकिन ओपन है। आपके अंदर लर्निंग हैबिट अच्छी है, इंटेलिजेंसी अच्छी है, लेकिन अगर बात आती है सेविंग्स की तो कहीं ना कहीं थोड़े विफल साबित होते बार बार दिख रहे हैं आप। सूर्य की स्थिति भी बढ़िया जा रही है, जब इसमें ऐसे बायफोर्क होता है तो प्रॉपर्टी डेफिनेटली बना पाने में सक्षम रहते हैं। कुछ स्क्वायर्स का साइन यहाँ पर इनकम्प्लीट है, तो कई मरतबा मुंह के पास निवाला आते आते भी रह गया, यानी अच्छे अच्छे अपॉर्चुनिटी आते आते रह गए, अच्छे अच्छे डिसीजंस लाइफ में रहते रहते रह गए, लेकिन अब उन सब चीज़ों पर विचार करना नहीं है। जो रेमेडी सजेस्ट किया जाएगा उसको फॉलो करिए। Saturn पर आड़ी rekha तो प्राणायाम प्राणायाम योगा जैसी चीज़ों को भी फॉलो करिए ताकि इसका जो नेगेटिव असर है वो आपके ऊपर ना पड़े। और अभी तो भाग्य की स्थिति और सूर्य ऑब्वियस बहुत अच्छे जा रहे हैं, तो आपको नेम रिस्पेक्ट डेफिनेटली मिलेगा, ग्रोथ दिखेगा अभी आपको लाइफ में। तो यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।